कैसे हैं आप से भी लोग वेलकम बाक टू अनाधर वीडियो ओफ जीडिये फाइव एंड गाइज जैसा कि आप लोग देख सकते हैं आज अपन लोग आ चुके हैं दुबारा से जीडिये फाइव की एक नई वीडियो में एंड यो वट इस अप चॉप नुट भाई क्या यहां पर मीटिंग रूम में बैट जाएं तो थोड़ा बहुत वाली फिलिंग भी तो आनी चाहिए आज चौपा जा जल्दी से बैट जा भाई कुरसी पर अच्छली में आज हम लोग खरीदने अवाले हैं एक बहुत ही जबरदस्त और सूपर पावर्ड गाड़ी तो ले या टॉरेरो एक्स ओ और इस गाड़ी का दाम है 2.89 मिलियन डॉलर्स होली शिट गाइस तो इस गाड़ी को ले सकते और भी काफी सारी गाडिया है बट आज अपन लोग इसी गाड़ी को एक्स्प्लोर करने वाले हमारे बास बहुत सारे कलर ओप्शन से यहां पर जिसमें स यलो और चलो फटाफट से इसको ओर्डर कर देते हैं अपन लोग इसको ओर्डर करेंगे एजनसी के अंदर गाड़ी अब बस हम लोग को वेट करना है कि काड़ी कब आईगी और उसके बाद मिलता हूं मैं आपसे लेट्स गो अल्राइट गाइस तो अपनी नई गाड़ी पर आच चुकी है एंड यह देखो लूग एड इस कितनी भयानक लग रही है भाई चलो फटाफट से इसको बाहर लेकर चलते हैं गाइस लेट्स नोट वेस्ट एनी टाइम एंड सीधा चलते है रोड पे यो वाट्स अप चॉप कैसा है ब्रो वाट भाई आप उनकी गाड जाधा फास्ट है तो रेस के लिए अपने को एक लोकेशन चूज करना पड़ेगा अपन लोग के पाफ एक लोकेशन अल्रेडी दिमाग में है गाईस तो अपन लोग यहाँ पर चलने वाले हाईवे पर और चेक आउट करते हैं इस कार की टॉप स्पीड सो लेट्स गो सब यह गाड़ी ठोकता रहेगा जिंदगी बर अल्राइट चलो गाईस यह हमारा स्टाडिंग लाइन डेखते ही कि क्या अपन लोग चॉप को बीट कर पाते हैं या फिर नहीं ऑल्राइट थी टू वान गो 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 पाबर रेंजर्स अपन लोग निकल चुके ग अब यह आपकी एक्सेलरेशन ठीक होगी ब्रो बट तोप्स पीड अची है इब्रो अरा जोट यह जो लुआ यह जो देघ्री नहीं करूंगा दुबारा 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 ओके चलो चलो गाड़ी मुढ़ाव गाड़ी को अटेर्स चलते रहो नहीं आईया गाडी की टॉप स्पीड बढ़िया है यहीं फाइदा होता है जब आप अपनी गाडियों को अप्ग्रेड कराते हो तो और ट्राफिक के बीच में से जूम होते हुए निकल के ओ भाई क्या निकाला है गाड़ी यार आप ग्रेड भी करना है यहीं पर चाहिए बट कहां पर है यार मैं इतने दिन से इस शौप पर आया है यहीं यार एक तो इधर दिख रहा है वाट यह काफी दूर है एक एधर है और एक इधर है तो میभी अपने लोग इस वाले पर इस चलते है यहीं ब्रात पास है लेट्स गो, ओके, तो गाईज, हम लोगों ने मारकर सेट कर दिया है, रेइस टु दे फिनिश, अब जो भी वहाँ पर सबसे पहले पहुचेगा, वही रेस जीतेगा, लेट्स गो, एक और बार रेस करें, गाईज, हम लोग अपग्रेड करके गाड़ी को, और हाँ, अगर आ दिक्कत होती नहीं है, गाईज, भाई, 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 पोल पर ठुक जाती, मेरे गाड़ी, all right, we are almost there, guys, बस थोड़ा सा और और उसके बाद सीधा अपग्रेड करेंगे, let's go, पलीस वालों की शॉप्ट बगल में है, भाई, भाई, आमिन, पुलीस सेशन, तो थोड़ा गाणी को स्लोक हर लेते है, just because, भाई, भाई, भी तो गाडी अपग्रेड भी नहीं हुगी, भी पुलीस पीछे पिछ जाएगी, तो क्या मज़ा आएगगा दोस्तो, हैना, एसके सकते हैं गाड़ी भाई क्या लग रही है I mean just look at it guys है ना जबरदस्त है और चलो चलो देखते हैं तुम्हारी गाड़ी का है जल्दी से मंगवाओ अपनी गाड़ी भाई अपनी लोग रेस करेंगे अरे रे रे ट्राफिक वाले अरे भया हर जगह गाड़िया ही चल रही है एक गाड़ी आ चुकी है और वो बिलकुल हमारे सामने है तो आप लोग देख सकते हो इसने ये गाड़ी लिये अभी ये तो बहुत फास्ट गाड़ी है भाई आजाओ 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 तो चलो भाई चलते हैं जल्दी से हाइवे पे फॉलो करो मेरे को गाड़ी को को आज नहीं करने का आप लोग देख सकते हो गाईस जस्ट आज वी वर अबाउट तो रेस यहाँ पर बारिश जो है वो हो चुकी है शहर के अंदर एंड़ हमारी रेसिंग में थोड़ी दिक्कत आ सकती है क्योंकि यार देखो सड़की घीली होने के वज़ए से भाई यहाँ अपर टायर्स के अंदर ट्राक्शन कम पड़ता है और वो भाई रेस के लिए सही नहीं है क्योंकि गाड़ी फिसलते रहीगी तो ब्रेक सही से लगेगा नहीं अरे यार यह गाड़ी ठुक गई मेरी चलो कोई जादा जादा प्रॉब्लम नहीं हुआ है गाईस ओल राइट चलो दोस्त मैप जो है बहुत ही लंबा है गाईस जीटेफाइब का आपको तो पता ही है एड़ लोग रेस भी बहुत ही लंबा लगाने वाले है तो अपना रेस होने वाला है सबसे पहले जो मैप कर चकर काटके वापस इस पॉइंट पर पहुँचेगा वो जीतेगा and go okay the race has started अब देखना है guys कौन जीता है बहुत लंबा race होने वाला है मतलब भाई 4-5 km से भी जादा distance cover करना है बहुत सारी traffic से भाई पंगा लेना पड़ेगा बहुत सारे cars को हम लोग को dodge करना पड़ेगा बहुत सारे ऐस obstacles से भीड़ना पड़ेगा और उसके बाद जाके winner decide होगा तो let's see मैं यहाँ पर थोड़े shortcuts भी लेने वाला हूँ लेकिन overall अपर लोग जो है गाड़ी को road पे ही चलाएंगे मतलब आप wrong side जा सकते हो बड़े आपको road से बाहर नहीं जाना है because that will be considered disqualified ठीक है और अपने को disqualified नहीं होना अरे यार यार यह भाई गाड़ी नहीं हटाते है भाई all right let's go हम लोग यहाँ पर move कर रहे गाईस chop I think दूसरे direction से आ रहा है नहीं actually chop बहुत पीछे यार भाई आपने shortcut ले लिया ब्रो अरे shortcut नहीं भाई इसको wrong side से गाड़ी चलाना बोलते हैं अब मैं चला सकता हो तो मैं चलाओंगा ना भाई अपने पास इतनी skill है guys okay भाई बहुत दूर जाना है damn it एक तो यह भाई traffic कम क्यों नहीं हो रही है भाई बारिश हो रहा है तुम लोग घर में जाके बैठो यार रोड पे गाड़िया लेके क्या कर रहे हो और तो और guys इस चीज़ को और मुश्किल बनाने के लिए wait a minute okay time actually अभी है हमारे पास मेरे को लगा शाम हो रही है बट अभी सुभा के 11 बज रहे है मैंने फोन पे जस्ट चेक किया है and I feel like अपने पास अराम से 6-7 घंटे की sunlight बची वी है और यह समय काफी होता है guys race को अपने कबजे में लेने के लिए ठीक है चलो भाई अच्छा कासा head start है chop तेरे गाड़ी तो अपग्रेड़ेड नहीं है न ब्रो भाई आपको हराने के लिए stock transmission ही काफी है ब्रो यही यही चीज तेरे को बहुत लॉस देगी दो उस्ते लोगा इस चल्दी से चलते आगे एक माइल मैंने cover कर भी लिया वो काफी जादा distance cover कर लिया मैं सामने में आप लोग देख सकते हो billboard भी बहुत सारे I mean GTA Online के billboards are way better story mode में तो पता नहीं क्या चेप के रखते यह लोग भाई at least यहां के billboard अपडेट होते रहते हैं बाई okay come on guys अब traffic जो है उतना जादा नहीं दिख रहा proper highway पे अपल लोग आ चुके है and जैसे जैसे आगे बढ़ रहा हूँ मैं I think मैं already top speed पे हूँ wait let me check yup अपल लोग guys if I'm not wrong around 160 miles per hour की speed पर cap out कर जाती है हमारी गाड़ी and अपल लोग अभी उसी speed पर चल रहे है GTA में भाई लोग को speedometer का option देना जीदे कि जब भी मेरे को speed check करनी पड़ती है मेरे को first person में जाना पड़ता है और भाई first person में steering wheel के होने के वज़ा से अपने को dashboard जो है उतना अचा से दिखाई नहीं देता है but never mind that अम लोग यहाँ पर complain करने के लिए नहीं बैठे है अपल लोग race जीतने के लिए बैठे है guys and almost 50% race finish हो चुकी है अब बस मेरे को 50% और complete करना है मेरे को तो लगता है भाई यह गाड़ी इतनी तेज है आप like literally पूरे map का चकर 5 minutes से भी कम समय में लगा सकते हो and आपको तो पते ही यह GTA के map कितने जादा बड़े bro like कोई भी गाड़ी आराम से 10 से 15 minutes लेगी लेकिन अगर आपके पास यह supercar है तो भाई आपको tension लेने की जरूरत नहीं है but still मैं कहूंगा भाई सबसे fastest तरीका चीटिये के map में navigate करने का है भाई private jet like seriously उससे जहाँ fast कुछ नहीं है उसके बाद helicopter है and उसके बाद आप bikes या cars में जा सकते हो बाई कैसे गाड़ी चला रहा है यह चोड़ा भाई सहाब बिना indicator दिये राइट ले रहा है भाई गाड़ी ठुक आएगा क्या ओ ओ ओ ओ ओ पचालिया भाई मेरे को तो लगा थे यहाँ पर grip भसेगा दोस्तों अपर लोग की गाड़ी भी तूट सकती थी but let's go मैं एरपोर्ट के पास हूँगा all right guys we have made it inside the city and आप लोग देख सकते हो अब actually जादा दूर नहीं है एरपोर्ट यहाँ पर से ओ भाई मैंने एक छोटा सा रॉंग टर ले लिया don't tell me भाई बहुत mistake हो गई मेरे से okay guys अभी भी chop काफी दूर है अपने से so we still have time but who knows guys क्या पता last moment पर भाई वो catch up कर ले मेरा बहुत बुड़ा accident हो जाए कोई नहीं जानता है so we can't tell कि अभी कौन race जीतने वाला है but situations जैसी अभी फिलाल की है उसके हिसाब से देख करके यहीं लगता है कि अपने chances जादा है इस race को जीतने के but you can never tell until the last moment तो चलो भाई जल्दी चलते हैं और Mr. Chop कुछ कहना चाहेंगे आप audience को 40 भाई यहीं बोलूगा बारिश नहीं होती तो आपको हरा देता अरे तो अभी race खतम नहीं हुए दोस्त बारिश हो या ना हो तो हमेशा जीत सकता है और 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 अराम सेव यहाँ वाला रास्ता थुरण डिफिकल्ट है गाईज यहाँ पर गली से गाड़ी निकालनी पड़ती है और इन गलियों में ठुक सकती अपनी गाड़ी उपर से यह देख रहो इतना जादा अप एंड डाउन है ना यहाँ पर से एक राइट टूर्ण लेंगे एड अब सीधा अंदर जाने का टाइम आगया है एरपोर्ट के गेट पर आ चुका हूँ अरे नहीं अरे इधर से तो एंट्री नहीं है इधर से एंट्री मिलती नहीं मैं भूल गया था अपने को एंट्री लेने के लिए दूसरे गेट पर जाना पड़ेगा यह रहा वो गेट जहाँ पर से एंट्री मिलेगी सो अलाइन दे कार एंड सीधा जंप करके अंदर ओ भाई इतनी बारिश हो रही है इधर प्लेन तो दिखनी रहा है मेरे को गाईज ओ एक प्राइविट जेट है चल दी चल दी चल दी चल दी चल दी चेट के अंदर बैठ हो और सीधा टेक आउफ करते हैं आप उन भी पहुच गया है एयरपोर्ट के पात ब्रो अरे तो जल्दी आजा अगर मेरी जेट से पहले तो भाई अपने को डिफीट कर देगा रनवे पे तो मैं मान जाओंगा गाईज ओके ओ भाई यह ओल्मोस्ट आ चुका है एयरपोर्ट पे है कहां यह डोंट टेल मी कि यह शॉटकट मार के एंट्री ले रहा है ओके मेरे को आउट्सकर्ट पे दिख रहा है चॉप ओ भाई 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 आराम से प्लेन पे जाधा फोकस करना चाहिए मेरे को अभी निकल चुके हैं हम लोग आसमान की उचायों में एंड इसी के साथ तुम्हारे फ्रॉस्टी भाई ने हमेशा कितरे एक और नई रेस जीत ली है गाईज और वो देखो चॉप द नूबडा कहां पर आपे भाई तेरे से एक और प्लेन भाई डेखते उस प्लेन में ठोक सकत काने नहीं दे सकता मैं यले कामी कासे अटेक ओमाई गॉडड तो गाईज I hope you enjoyed this video अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक करो ऐसे और इंसे चैलेंजेस के लिए मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में तब तक लिए थैंक्स वुर वाचिंग एंड हमेशा की तरे स्थे फ